जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं gk जीएस का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखिए इसमें हम लोग ऑप्शन भी इंक्लूड किए हुए हैं, तो आप लोग का काम है इनको बढ़िया तरीके से समझना है, पढ़ना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करना है। तो देखिए पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि चित्रकूट जलप्रपात कहाँ स्थित है। सब का सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चित्रकूट जलप्रपात देखिए ऑप्शन है आपका मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, महाराष्ट्र या फिर छत्तीसगढ़। बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला। चित्रकूट जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। चित्रकूट जलप्रपात है आपका छत्तीसगढ़। अगला क्वेश्चन देखिए कि पाइकारा जलप्रपात कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र या फिर तमिलनाडु। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। ठीक है, तमिलनाडु में है आपका काई, आ, पाइकारा जलप्रपात। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने कि जोंग या फिर गोर गोरसप्पा जलप्रपात कहाँ स्थित है? जोंग और गोरसप्पा जलप्रपात कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, महाराष्ट्र या फिर कर्नाटक में। बताइए इसका राइट आंसर। देखिए जोंग और गोरसप्पा जलप्रपात ये आपका कर्नाटक में, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए कि दूध सागर जलप्रपात कहाँ स्थित है? दूध सागर जलप्रपात कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, महाराष्ट्र और गोवा और कर्नाटक की सीमा पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा गोवा और कर्नाटक का सीमा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, गोवा और कर्नाटक का सीमा। अगला क्वेश्चन देखिए कि हुंडरू जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हुंडरू जलप्रपात। तो जैसे कि आप लोग को पता है कि हुंडरू जलप्रपात जो है, देखिए पहले ऑप्शन देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र या फिर झारखंड। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा झारखंड। हुंडरू जलप्रपात जो है झारखंड में है, रांची के आसपास में है। अगला क्वेश्चन देखिए कि धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? धुआंधार जलप्रपात तो मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र और गुजरात। धुआंधार जलप्रपात आपका मध्य प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन देखिए कि शिवम शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर है? शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर है? तो कावेरी नदी। नेक्स्ट ऑप्शन देखा जाए, कावेरी नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी नदी या फिर नर्मदा नदी। कावेरी नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी और नर्मदा। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कावेरी नदी इसका सही आंसर हो जाएगा। मधार जलप्रपात किस नदी पर बना है? मधार जलप्रपात किस नदी पर बना है? आ, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। इंद्रावती, कावेरी, चलिए अगला ऑप्शन देख लेते हैं, इंद्रावती, कावेरी, उसके बाद गोदावरी और फिर है आपका चंबल, ठीक है। इंद्रावती, कावेरी, गोदावरी और फिर चंबल। तो देखिए मधार जलप्रपात देखा जाए तो चंबल इसका राइट आंसर हो जाएगा। मधार जलप्रपात कहाँ पर है? चंबल नदी पर बना है मधार जलप्रपात। अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे कि जोंग जलप्रपात को और किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जोंग जलप्रपात को किस नाम से जाना जाता है? तो महात्मा गांधी जलप्रपात। नेक्स्ट है आपका जवाहरलाल नेहरू है, ठीक है ना, वीर सावरकर है और बलवीर सिंह है। तो देखिए जोंग जलप्रपात महात्मा गांधी के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन है कि गोकक जलप्रपात किस राज्य में है? गोकक जलप्रपात, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोकक जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन देखिए आपका पहला ऑप्शन है मध्य प्रदेश, नेक्स्ट अगर देखा जाए तो उड़ीसा, महाराष्ट्र और फिर आपका है तमिलनाडु। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और फिर तमिलनाडु। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि तमिलनाडु, ठीक है ना। गोकक जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र और तमिलनाडु। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए कि बिहार जलप्रपात किस नदी पर है? बिहार जलप्रपात, तो देखिए बिहार जलप्रपात टोंस नदी पर है, नर्मदा नदी पर है, अगला ऑप्शन देखिए महानदी पर है या फिर शरावती। तो देखिए बिहार जलप्रपात जो है वो टोंस नदी है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, टोंस नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि जोग जलप्रपात की ऊंचाई कितना है, ठीक है ना। जोग जलप्रपात की ऊंचाई कितना है? 250 मीटर, 100 मीटर, ऑप्शन देखिए नेक्स्ट है आपका 200 मीटर या फिर 253 मीटर। तो देखिए जोग जलप्रपात जो है वो 253 मीटर ऊंचा ऊंचा है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नीलगिरी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? हुंडरू, पाइकरा, पाइकरा जलप्रपात या फिर या फिर जोंग जलप्रपात या धुआंधार जलप्रपात। तो बताइएगा नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पाइकरा जलप्रपात। पाइकरा जलप्रपात जो कि नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों पर है। अगला क्वेश्चन देखिए कि कपिल धारा जलप्रपात किस नदी पर है? कपिल धारा जलप्रपात टोंस नदी पर है, नर्मदा नदी पर है, या फिर महानदी पर है, महानदी पर है या फिर शरावती पर है, ठीक है, टोन्स। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी, यानी कि ऑप्शन नंबर बीस का सही राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। चलिए और लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के नाम से जाना जाता है? तो किस जलप्रपात को नियाग्रा जलप्रपात कहेंगे? तो पाइकारा को, हुंड्रू को, जोंग को या फिर चित्रकूट को। तो देखिए पाई नियाग्रा जलप्रपात चित्रकूट को बोला जाता है। चित्रकूट जलप्रपात को नियाग्रा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है, जो कि भारत का लोकप्रिय जल जलप्रपात है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.